नमस्कार, हमारे YouTube channel LNB electrical में आप सभी का स्वागत है। आज हम is video में आपको बताने वाले हैं कि एक transformer winding के बारे में जिसकी इनपुट वोल्टेज होगी 230 वोल्ट, ठीक है, और आउटपुट जो वोल्टेज होगी वो होगी 24 वोल्ट, ठीक है, और करंट कैपेसिटी जो होगी वो होगी 5.5 एम्पियर, मैक्सिमम करंट कैपेसिटी 5.5 एम्पियर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दे रहा हूं इसकी जो इनपुट इनपुट वोल्टेज होगी वो होगी 230 वोल्ट और आउटपुट जो वोल्टेज होगी आउटपुट जो वोल्टेज होगी आउटपुट जो वोल्टेज होगी वो होगी 24 वोल्ट और इसकी मैक्सिमम मैक्सिमम करंट जो कैपेसिटी होगी, करंट कैपेसिटी वो होगी 5.5 एम्पियर, ठीक है, 5.5 एम्पियर। तो देखिए, मैंने अभी transformer को Winding कुछ देर पहले ही किया था, तो मैंने सोचा कि इसका डिटेल्स किस प्रकार Winding करना है, कैसे Winding करना है, सारी बातों को आपसे Share करूं, ठीक है। तो यदि हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और वीडियो के वॉच करने के बाद यदि आपको लगे कि ये वीडियो हमारे लिए हेल्पफुल है या ये वीडियो हमको समझ में आया या कुछ सीखने को मिला तो हमारे is video को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले देखें इसका इनपुट वोल्टेज कितना है, 230 वोल्ट एसी और आउटपुट वोल्टेज 24 वोल्ट एसी, ठीक है। मैक्सिमम करंट कैपेसिटी जो होगी 5.5 एम्पियर होगी। अब इस transformer को Winding करने के लिए सबसे पहले जिस चीज की हमें आवश्यकता होगी वो होगी बोबिन की। तो बोबिन साइज कितना ले हम, बोबिन साइज लेना है चार नंबर, ठीक है, चार नंबर 1.5 इंच, 1.5 इंच, ठीक है, चार नंबर 1.5 इंच बोबिन साइज। अब हो गया वायर साइज। वायर साइज आपको दो गेज का वायर लेना है, एक लेना है, एक नंबर में लेना है 27 एस डब्ल्यू जी, एक लेना है, ठीक है, एस डब्ल्यू जी 27, और एक लेना है एस डब्ल्यू जी 13। ये जो 27 नंबर गेज की वायर लेंगे आप, ये इसे लेना है कॉपर, इसे लेना है कॉपर। हमारे बातों को जरा ध्यान से सुने, कॉपर। और ये जो एस डब्ल्यू जी लेना है थर्टीन नंबर का, तेरह नंबर का, ये लेना है एल्यूमिनियम। अब हमने बोबिन ले लिया, वायर ले लिया। अब बात करते हैं कोर साइज की। कोर साइज हमें बोबिन साइज से ही पता चल रहा है, चार नंबर का सी आर जी ओ या सी आर एन ओ, दोनों में से कोई एक चलेगा। सी आर एन ओ ले लीजिएगा, कोई बात नहीं, सी आर जी ओ थोड़ा कॉस्टली हो जाएगा, ठीक है, सी आर एन ओ ले लें। अब हम बात करते हैं इसकी Winding Details और कुछ पॉइंट्स के बारे में, ठीक है। ठीक है, हम Winding डाटा बताने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बातों को आपसे Share कर दे रहे हैं, ठीक है। इन बातों को जरा ध्यान से सुने। हमने जो यहाँ कोर लगाया है ये सी आर एन ओ लगाया है, सी आर एन ओ, ठीक है। हमने जो यहाँ बोबिन लिया है, ग्लास का बोबिन लिया है, आप बेकालाइट या प्लास्टिक बोबिन 5.5 एम्पेयर है, कोई दिक्कत नहीं होगा, ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने जो सेकेंडरी में वायर लिया है, जैसा कि मैं आपको वायर साइज के पास बता रहा था, वायर साइज जब बता रहा था कि थर्टीन नंबर एल्यूमिनियम लेना है, तो देखिए हमने यहाँ एल्यूमिनियम का प्रयोग किया है सेकेंडरी में, कोई दिक्कत नहीं होगा, आप 5.5 एम्पेयर तक आराम से इसमें लोड डाल सकते हैं, ठीक है। और प्राइमरी में जो हमने लिया है इस transformer का प्राइमरी में, इस transformer का प्राइमरी में लिया है हमने 27 नंबर गेज की वायर, ठीक है, 27 नंबर गेज की वायर लिया है। डेढ़ इंच लिया है बोबिन साइज, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, ठीक है। और, और एक बात जरा देख लें, हमने जो यहाँ transformer Winding किया है, अब देखिए कोर और Winding के बीच इंसुलेशन जैसे तगड़ा हो, इसीलिए मैंने यहाँ मिनीलेक्स, मिनीलेक्स पेपर डाल दिया है यहाँ, ठीक है, मिनीलेक्स पेपर डाल दिया है। आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से कॉलर बनाकर मिनीलेक्स पेपर जितना में कोर डलेगा उतना आपको डाल देना है दोनों साइड, ठीक है, दोनों साइड इस प्रकार से मिनीलेक्स पेपर आप देख पा रहे होंगे, ये हमने डाला है, इसी प्रकार दोनों साइड डाल देना है, ठीक है। अब हम इसकी Winding डाटा पर चर्चा करते हैं। जो Winding डाटा मैं बताता हूँ, जो Winding, इसकी Winding डाटा के बारे बात करता हूँ, ठीक है।
जो मैं जितना भी अपने चैनल पे अपलोड करता हूँ, इस बात का ध्यान दीजिएगा, वो hundred percent hundred percent tested tested और हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा। ठीक है, हंड्रेड परसेंट टेस्टेड और हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है कि हम करें। सॉरी, यहाँ थाउजेंड लिखा गया था, ठीक है, हंड्रेड परसेंट वो सक्सेसफुल होगा। ठीक है, इस बात में कोई डाउट नहीं है कि हम Winding करें इस से और ना हो। ठीक है, तो आप बेहिचक एकदम टेंशन फ्री होकर हमारे डाटा से वाइंड करें, हमारे बातों को फॉलो करें, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट होगा। अब हम बात करते हैं Winding के बारे में। तो सबसे पहले हम प्राइमरी Winding करेंगे, प्राइमरी Winding करेंगे, प्राइमरी Winding, ये हमने प्राइमरी Winding कर लिया, ये हो गया स्टार्ट, ये हो गया एंड, ये हो गया जीरो वोल्ट, ये हो गया दो सौ तीस वोल्ट। ठीक है, बीच में इस प्रकार से अब हम सेकेंडरी Winding करेंगे। ठीक है, ये सेकेंडरी Winding हो गया, ये स्टार्ट हो गया, ये एंड हो गया। इसको हम लिख देते हैं सेकेंडरी Winding. ठीक है, प्राइमरी Winding जो करना है, प्राइमरी Winding कितने नंबर गेज की वायर से करना है, मैंने पहले भी बताया आपको, S W G twenty seven. क्या था ये? कॉपर। और जो सेकेंडरी Winding करना है एस डब्ल्यू जी थर्टीन, क्या लेना है? एल्यूमिनियम। इस बात को जरा ध्यान से रखें, ध्यान दें। ठीक है, एल्यूमिनियम तेरह नंबर सेकेंडरी में और प्राइमरी में सत्ताईस नंबर। अब जो सेकेंडरी प्राइमरी में Winding करेंगे उसमें कितने टर्न्स वाइंड करेंगे? सत्ताईस नंबर गेज की वायर से सेवन सिक्सटी सिक्स टर्न, सात सौ, ठीक है, सात सौ छियासठ, ठीक है, सात सौ छियासठ टर्न वाइंड करेंगे। और जो सेकेंडरी Winding करेंगे तेरह नंबर गेज की वायर से, ये करेंगे एट्टी फोर टर्न, ठीक है, 84 टर्न। Winding को अच्छे तरीके से करें, लेयर Winding करें। लेयर Winding यदि आपको समझने में कहीं दुविधा है तो हमारे चैनल पे Winding कितने प्रकार की होती है उसका एक सेपरेट वीडियो बनाया गया है, उसमें देख ले लेयर Winding मैंने किस प्रकार बताया है, उसी प्रकार से करें। बार्निश अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करें, ठीक है। धन्यवाद।